मैं चाहती हूँ बस आप पढ़ो और मेहनत करो, बस कहीं से भी करो, आपको जहां से सही लगे। मेरे लिए ये मैटर नहीं करता अच्छा भाई हमारा ये है ऐसा है ऐसा है, कोई ऐसी सेल्फ सेंटर वाली बात नहीं है, ठीक है। मुंह मियां मिट्टू मैं बनना नहीं चाहूंगी। चार ऐसी प्रो टिप देने वाली हूँ बेटा, जो मैं आपको गारंटी देती हूँ आज कि आपको कहीं गूगल, कहीं यूट्यूब, कहीं नहीं मिलेगी ये चीज। ये मेरा लिख कर ले लो आप। वो प्रो टिप आपको geometry सॉल्व करने में हमेशा हेल्प करेगी। आप जितनी प्रैक्टिस कर सकते हो मेरे प्यारे biddus, मेरे प्यारे क्यूटीज, नाइन टेंथ के बच्चों, टेंथ टेंथ वाले बच्चों, बोर्ड्स है इस बार, मैं बोल रही हूँ फोड़ना है अपने को सबको मिलकर इस बार, और फोड़ेंगे अपन कुछ भी हो जाए। मैम geometry तो डरा के बैठी है, डर खत्म नहीं हो रहा, इंटरेस्ट बिल्ड नहीं हो रहा, मार्क्स नहीं आ रहे, समझ नहीं आ रही, कहाँ से पढ़े, क्या पढ़े, कब पढ़े, मैम बहुत ज्यादा डर है। तो उसी का डर खत्म करने मैं आई हूँ। Don't worry मेरे प्यारे biddus. बट उससे पहले हेलो मेरे प्यारे बच्चों, हेलो मेरे क्यूटीज, हेलो मेरे नाइन्थ और टेंथ क्लास की biddus. I hope you people are doing well at your end. सबसे पहले तो स्वागत करती हूँ restartwithmotion के इस प्यारे से चैनल पे मेरे प्यारे से क्यूटीज का। क्या लेकर आई हूँ आज? आज आप आप लोगों को वैसे तो पता चल ही गया होगा, geometry का डर खत्म करने आई हूं मैं आपका। और ये मेरी गारंटी है कि इस वीडियो के बाद, आज जो ये जितने भी मिनट की वीडियो है, इसके बाद आपका geometry का डर खत्म होगा। और बस आपको करना यह है कि आपको मेहनत साथ साथ करनी है इसके बाद, इस वीडियो के बाद। ये मैं आपसे चाहती हूँ और आखिरी में भी ये बात आपसे मैं इसका प्रण लेकर जाऊंगी। तो क्या है आज आइडियल वे टू अप्रोच, एक आइडियल अप्रोच और कुछ ऐसी ऐसी बातें इसमें एक शुरुआत में एक चीजों बोलूंगी, इसकी वीडियो के आखिरी में, इसको आखिरी तक जरूर देखिएगा। एक ऐसी प्रो टिप दी है मैंने, चार बातें ऐसी बताई है जो मुझे नहीं लगता आपको आज तक किसी ने geometry के इसमें स्ट्रेटेजी किसी में बताई होगी। Getting my point? तो आज हम geometry को अनलॉक कर देंगे पूरा, खत्म करके जाएंगे और मस्त मजा आ जाएगा इसके बाद geometry का आपका। तो चलिए, सबसे इंपॉर्टेंट बात पता है क्या आती है? मेरा एक मोटिव ये नहीं था, अगर आप किसी भी टीचर से बोलेंगे ना तो वो वो आप लोगों को समझ नहीं पा रहे, वो आपको ये सोचते कि यार ना बच्चे को geometry समझ नहीं आ रही, उसको बस ये बता दो कैसे geometry पढ़े। नहीं, it's not about how, it's about when, it's about what, it's about why and then it's about how. Getting my point? कि व्हेन हम हमें कब पढ़नी चाहिए, कहां से पढ़नी चाहिए, क्यों पढ़नी चाहिए, what and where and सबसे आखिरी में हाउ आएगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि geometry हम पढ़े कब। अब बोलो मैम पढ़ाई कभी भी पढ़ सकते हैं, हर चीज का एक सही समय भी होता है, स्मार्ट स्टडी भी करनी है। एक तो सबसे इंपॉर्टेंट सबसे इंपॉर्टेंट जब टीचर आपको पढ़ा रहे हो, स्कूल में चल रहा हो या आपका एक टाइम चल रहा हो geometry का, तब geometry साथ साथ करें। ऐसा मत रखिए कि भाई हमारी geometry हम तब पढ़ रहे हैं जो, या दूसरी चीज ये कि आपको जब आपको जब स्ट्रैटेजी वाइज अपना लग रहा है कि यार ये मेरा सबसे बेस्ट तरीका है, ये जो मेरे पांच चैप्टर्स है मैं एक साथ कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, आप तब पढ़िए। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट है, दिवाली के बाद, दिवाली से पहले हम थोड़े से डरे रहते हैं, दिवाली के बाद हम चीजों से फ्री हो जाते हैं। तो ऐसा नहीं कि अभी दिवाली का मौका चल रहा था मैम के दिमाग में दिवाली आई, नहीं बेटा, दिवाली के बाद जम के हमारे अंदर एक अंदर ही एक आग जल जाती है। इसलिए मैं ये वीडियो बिल्कुल अभी ला रही हूँ कि दिवाली के बाद हमें geometry पढ़नी है। उसका भी मैं आपको एक चीज आप लोगों के लिए ला रही हूँ अभी आगे उसी के अंदर ही। तो ये आपको पढ़ना है, कब कब आपको geometry पढ़नी है। अब बात आती है पढ़े कहाँ से मैडम।
अब बच्चे के दिमाग में जब कहाँ वर्ड आता है ना तो हमेशा बुक्स आ जाती है दिमाग में। थोड़ा अपनी इमेजिनेशन को बढ़ाओ और थोड़ा सा उसको वाइडर एस्पेक्ट पे देखो। बुक्स तो मैं बता ही चुकी हूँ, पहले एक वीडियो आ चुकी है बुक्स के ऊपर, तो वो हटा दो, लेकिन उसमें भी बहुत सारी चीजें होती है कि हमें क्या क्या रिसोर्सेज रखने हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है आप oneshot देखो। आपको हर चैनल पे कोई ना कोई नाइन टेंथ का चैनल होगा, oneshot मिलेंगे आपको। हमारे चैनल पे वन शॉट्स मिलेंगे आपको, उसके ऊपर सारी वीडियो, सारे आपको पूरा पढ़ा दिया गया अच्छे से, क्या बोलते हैं, नाइन्थ क्लास की पूरी geometry और टेंथ क्लास की प्रणव सर ने geometry पढ़ा रखी बहुत अच्छी, तो आप उसे पढ़िए, ठीक है। उसके बाद आप ncert से पढ़ सकते हैं, और ncert तो हमारी भगवान है ही, इसको मैं इन सारे पॉइंट्स को मैं एक एक करके अच्छे से समझाऊंगी, बट ये बताना चाह रही हूँ कि कहाँ कहाँ से पढ़नी चाहिए हमें। इन सबसे पढ़ना है, ऐसा नहीं सिर्फ एक किसी को उठा लिया। फिर आपको इन्हीं से नोट्स सोल्यूशंस बना के आपको कहीं से सोल्यूशंस मिल रहे हैं या नोट्स मिल रहे हैं तो आप वो वहां से पढ़िए। फिर आप सैंपल पेपर्स पीवाईक्यूज उठाइए, ठीक है। प्रैक्टिस करने के लिए live, ये आपको कोई बोलेगा ही नहीं, ये मैं गारंटी देती हूँ। live देखिए, live से प्रैक्टिस होती है, और प्रैक्टिस करने के लिए फिर आप कोई रेफरेंस बुक उठाइए। जब आपका ये सब मस्ट है, ये सब आपकी नीड्स है, ये कोई लग्जरी वाली चीज नहीं है, नेसेसिटी वाली चीज है। आगे बढ़ते हैं। अब सारा गेम पलटता है, when why सब कुछ हो गया, बात आती है हाउ, कब पढ़े और कैसे पढ़े, कब हो गया, कहां से पढ़े, सब हो गया। मैम पढ़े कैसे, हमें क्या अप्रोच, क्या स्ट्रैटेजी रखनी चाहिए। अब देखो बेटा, वैसे तो कुछ चार बातें पढ़ने से पहले आपको ध्यान रखनी है, वो चार बातें मैं आखिरी में बताऊंगी। अब स्ट्रैटेजिकली क्यों आखिरी में बता रही हूँ, आखिरी में बताने से आपको हमेशा याद रहेगी, इसलिए जानबूझ के आखिरी में बताऊंगी। आपको अब स्ट्रैटेजी बताती हूँ, एक पूरा लाइन वाइज स्टेप वाइज बताती हूँ। सबसे पहला काम आपका, कभी भी कभी भी आप geometry पढ़ने जाएं तो हमारे जमाने पे एक दिक्कत ये थी बेटा कि हमारे पास साधन नहीं थे। टीचर ने पढ़ा दिया तो ठीक है, पढ़ लिया, समझ में आया तो ठीक है, बुक थी, सिर्फ बुक से पढ़ते थे। आप लोगों के पास इतना बढ़िया, एक तो टीचर बढ़िया बिल्कुल अपने हुए, हमें यूट्यूब मिल गया है, और हमें यूट्यूब ऐप, सब्सक्रिप्शन, पता नहीं क्या क्या आ गया आजकल। यूट्यूब तो आपको, जिसमें यूट्यूब में आपको फ्री पे पढ़ाया जाता है, और जिसमें restartwithmotion जो है आपको फ्री में नाइन टेंथ का कंटेंट उस लेवल का दे रहा है कि मैं आपको गारंटी देती हूँ ऐसा कोई दे नहीं सकता। ऐसा नहीं मैं यहाँ पे प्रमोशन करने है, कुछ भी नहीं है। अगर आपको, क्योंकि मुझे पता है कि हम किस लेवल पे वर्क कर रहे हैं, इसलिए मैं हमारे बारे में बता सकती हूँ आपको, ठीक है, क्योंकि अंदर की बात मैं जानती हूँ कि हम किस लेवल पे वर्क कर रहे हैं। आपको किसी और टीचर का बहुत अच्छा लग रहा है, आपको लग रहा है ये टीचर इस चैनल के, ये टीचर है इस चैनल के, इन, इनका ये सब्जेक्ट अच्छा लग रहा है, आपको जो अच्छा लग रहा है, बस मेरे लिए आपका फ्यूचर मैटर करता है, मार्क्स मैटर करते हैं, आपके अच्छे नंबर जहां से भी पढ़ के आ रहे हैं, आपको मेरा समझ में आ रहा है, आपको कहीं और से आ रहा है। तो नाइन्थ क्लास की मैंने जो geometry कराई है छह चैप्टर्स, ये मेरी गारंटी है, ये मेरी गारंटी। एक बार आपने वो छह चैप्टर्स पढ़ लिए ना, लगातार नहीं, आराम आराम से पढ़ो, आपको geometry से प्यार नहीं हुआ तो मेरा नाम बदल देना। प्रणव सर ने दसवीं क्लास की आपको geometry पढ़ा रखी है, आराम से आप देखिए, दो चैप्टर से टोटल आपकी geometry में। आप ये देखिए उन्होंने ट्रायंगल्स में तो बहुत बढ़िया पढ़ाया है, बहुत मजा आ जाएगा आपको पढ़ के। तो आप ये oneshot देखेंगे, सबसे पहला स्टेप होगा।
oneshot देखने के बाद बच्चे की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, oneshot देखकर बस आया घूम रहा है, बस हो गया, चैप्टर ही खत्म। बेटा उसके बाद और भी आपके स्टेप्स है, आपकी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। उसके बाद आप क्या करेंगे, आप उसी से, जब आपको मैं भी जब पढ़ाती हूँ, सभी पढ़ाते हैं तो नोट्स लिखवाते हैं, आप उसी से आपको, अच्छा हमारा एक ये होता है कि हम ncert कवर कराते हैं, मेनली हमारा मेन मोटिव रहता है कि हम ncert कवर कराएं, तो ठीक है, हम इन, इन सारे वन शॉट्स में ncert भी कवर कराते हैं और एग्जाम पर्सपेक्टिव से पढ़ाते हैं पूरा। तो आप क्या करिए, उसी से नोट्स बनाइए, उसी से आप ncert के सोल्यूशंस पूरे खुद से लिखकर बनाइए। आपके नोट्स कहीं से बने बनाए मिल रहे हैं ना तो वो भी ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं स्मार्ट स्टडी में बिलीव करती हूँ। आगे बढ़ते हैं, आपने oneshot देखा, आपने उससे नोट्स बनाए, पहला स्टेप। दूसरा स्टेप क्या करना है, सबसे इंपॉर्टेंट बच्चा भूल जाता है। आपको टीचर्स मतलब मुंह पे बोलते हैं, हमारे तो हमारे टाइम पे तो टीचर्स मुंह पे बोलते थे पूरी ncert से आएगी geometry, आजकल थोड़ा बहुत बाहर से आने लग गई है, बट ncert अगर कहते हैं ना भगवान है, तो geometry के केस में वो एक्चुअल बात है। मतलब geometry के केस में पूरी पूरी जो geometry है वो ncert से उठ के आती है। तो आप अगर आपने oneshot देख लिया, नोट्स बना लिए, वैसे आपकी अस्सी परसेंट geometry आपकी ncert हो गई, फिर भी आप वापस से ncert उठाएंगे और करेंगे। और ये मैं आपको सजेशन दूंगी कि geometry के लिए कम से कम आप चार बार ncert करो, आपकी कमांड पक्की नहीं हो मेरा नाम बदल देना, ठीक है, ncert करो। अच्छा, आप ncert में बच्चा क्या करता है, वो हमेशा अंडररेटेड वे में सिर्फ एक्सरसाइज पे ध्यान देता है, लेकिन अगर देखो बहुत साल का एक्सपीरियंस है, बहुत सारे टॉपर्स निकले अपने यहाँ से, बहुत सर्वे करा है बेटा, एग्जाम्पल जिस लेवल के है ना आपके, किसके geometry की स्पेशली बात करूं, geometry के जो एक्सरसाइज है ना वो ठीक है फिर भी, पर उसके एग्जाम्पल का लेवल देखना मजा आ जाएगा। और वही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनाते हैं और वहीं से टीचर्स उठा के दे देते हैं। कुछ टीचर्स के तो फेवरेट ही एग्जाम्पल्स होते हैं, ठीक है। तो बेटा एग्जाम्पल को बिल्कुल भी नहीं भूलना, ये बहुत बढ़िया बात बता दी मैंने आपको, प्रो टिप है ये, बहुत बढ़िया बच्चा। ये ये जो चीज होगी ना, मैं आपको एक चीज बोलूं, ये सिर्फ पांच परसेंट बच्चे करके जाते हैं, इसलिए वो geometry में बल्ले बल्ले कर लेते हैं। दूसरा स्टेप डन। तीसरा स्टेप, अब आपने oneshot देखा, कंसेप्ट क्लियर हुए, आपने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करी, नोट्स बना लिए, आपका पचास परसेंट काम हुआ। उसके बाद आपने उसे सत्तर परसेंट अस्सी परसेंट ncert करके आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आ गया। अब आपका काम क्या है, प्रैक्टिस करना। कैसे प्रैक्टिस करोगे, अपनी रिवीजन करते रहना, देखो साथ साथ रिवीजन चलता रहना चाहिए। अब आप उठाएंगे सैंपल पेपर्स की बुक, या आप कोई पीवाईक्यूज उठा लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की कोई बुक उठा लीजिए, आप प्रैक्टिस करिए, रेफरेंस बुक उठाइए, रेफरेंस बुक उठा लीजिए। और एक चीज जो मुझे लगता है आपको कोई कोई नहीं बताने वाला, क्योंकि ये मैं मैं सोचती हूँ, ये पर्सनली मेरा मैंने सोचा है, क्योंकि हम ये चीज ला रहे हैं अपने चैनल पे, that is live. ये आप देखिए, आप geometry के जैसे टेंथ के लाइव सर, सर ला रहे हैं, नाइन्थ के geometry का लाइव अभी मैंने चालू करा है, अभी मैंने एक चैप्टर लाइंस एंड एंगल तो करा दिया, और आज तुम आज एक और लाइव है, इसके बाद आपको आते रहेंगे, मिलते रहेंगे। geometry में ऐसी करा दूंगी लाइव के थ्रू, बल्ले बल्ले हो जाएंगे। आप जितने लाइव देख सकते देखिए, पता है लाइव देखने से क्या होता है, रिविजन होता है, कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है, टीचर क्वेश्चन दे रहे हैं, हम कर रहे हैं, टीचर हमें समझा रहे हैं, मजा आ रहा है बहुत, तो वो आपका धीरे धीरे प्रैक्टिस होती जाती है और आपके पास क्वेश्चन का एक बहुत अच्छा कलेक्शन भी हो जाता है। तो बेटा ये भी चीज बोलूंगी कि लाइव देखते रहिए। आपको लग रहा है यहाँ नहीं आ रहा समझ में, कोई नहीं, कहीं और जाओ, कहीं और देखो, आपको जहां का लाइव समझ में आएगा। आप बस क्वेश्चन, आप मैं चाहती हूँ बस आप पढ़ो और मेहनत करो, बस कहीं से भी करो, आपको जहां से सही लगे। मेरे लिए ये मैटर नहीं करता अच्छा भाई हमारा ये है, ऐसा है, ऐसा है, कोई ऐसी सेल्फ सेंटर वाली बात नहीं है, ठीक है। मुंह मियां मिट्टू मैं बनना नहीं चाहूंगी, ठीक है, पर हमें ये पता है कि भाई हमारी मेहनत किस लेवल की है, तो किस लेवल कहाँ से हम क्वेश्चंस कैसे जुगाड़ करके कैसे पूरा आप लोगों को पढ़ा रहे हैं, तो वो अलग चीज है। तो this was all about three steps. Last step बच्चा नहीं करता geometry में, डर किस बात का है? एक इंटरेस्ट नहीं है, और डर है, डर कब आता है? जब हमारा कॉन्फिडेंस नहीं होता। कॉन्फिडेंस नहीं है ना, बस आप ये चीज कर लो, प्रैक्टिस। जितनी आपकी geometry में प्रैक्टिस है ना, बच्चा सोचता है एक बार ncert हो गई ना, वो भी टीचर ने कराई है, बस खत्म। बेटा ncert टीचर के कराने के बाद आपका काम है उसे चार बार फिर से करो। गेटिंग my point? चार बार भी कम कह रही हूँ। तो geometry सबसे, देखो maths तो आपको पता है प्रैक्टिस मांगती है, पर maths में geometry बहुत ज्यादा प्रैक्टिस मांगती है, क्योंकि geometry का डर है, और डर मतलब कॉन्फिडेंस कम है, तो geometry कॉन्फिडेंस मांगती है, और कॉन्फिडेंस के लिए सबसे बढ़िया आपके लिए प्रैक्टिस है। आप जितनी प्रैक्टिस कर सकते हो मेरे प्यारे biddus, मेरे प्यारे क्यूटीज, नाइन टेंथ के बच्चों, टेंथ टेंथ वाले बच्चों, बोर्ड्स है इस बार, मैं बोल रही हूँ फोड़ना है अपने को सबको मिलकर इस बार, और फोड़ेंगे अपन कुछ भी हो जाए। और नाइन्थ वाले तो हमेशा से फोड़ ही नहीं, कोई बड़ी बात नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अब जो मैंने आपको सेशन की शुरुआत में बोला था कि एंड तक टिकी रहिएगा, क्योंकि मैं आपको चार ऐसी चार ऐसी प्रो टिप देने वाली हूँ बेटा, जो मैं आपको गारंटी देती हूँ आज कि आपको कहीं गूगल, कहीं यूट्यूब, कहीं नहीं मिलेगी ये चीज। ये मेरा लिख कर ले लो आप। वो प्रो टिप आपको geometry सॉल्व करने में हमेशा हेल्प करेगी। जब भी आप geometry पढ़ने बैठेंगे, आप चार बातें दिमाग में रख के ये बात काम करेंगे और साथ साथ उसी चीज को करते हुए चलेंगे। ये चार चीजें मैं चाहती हूँ आप कहीं लिख लो। सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, ncert तो हमारी जो है ना geometry के केस में, उसे हमें भगवान मान के चलना है। वो हमारी एक्चुअल भगवान है, मतलब वही करता धरता है, उसी पर सब कुछ टिका है अपना, उसका एक भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं जाना। अब बात ये आती है ncert की अप्रोच हमें पढ़ना कैसे है। अब ये हमें टीचर जी बता देते हैं कि क्या क्या करना है, कैसे करना है बता दिया, लेकिन क्या क्या में मान लो क्वेश्चन आ गया तो क्वेश्चंस की जो बात होती है ना, अब देखिए बेटा क्वेश्चंस की अप्रोच कैसे रखते हैं। अब मैं आपको क्वेश्चंस की एक अप्रोच बता रही हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है geometry में, बच्चा अटकता क्या है, उसे क्वेश्चन समझ नहीं आता, पहली गलती। पहला आप क्वेश्चन समझना सीखिए। उसके बाद सबसे सेकंड इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है, डायग्राम। बच्चा आधा डायग्राम बनाता नहीं है या उसको बनाना आता नहीं, आप बनाने की प्रैक्टिस करिए। क्वेश्चंस और डायग्राम को बिल्कुल भी नेग्लेक्ट नहीं करना। अब सेकंड इंपॉर्टेंट चीज, बच्चा क्या करता है, कैसे अप्रोच करे। जब आप कोई geometry का क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, आप कोई भी क्वेश्चन रीड करो, उससे डायग्राम बनाओ। आपके दो स्टेप हुए, क्वेश्चन रीड करके समझा, आपने डायग्राम बनाया, दूसरा स्टेप। तीसरा स्टेप सुनना, अब आप उससे गिवन और टू प्रूफ, आपको क्या चीज प्रूफ करनी है और क्या चीज दे रखी वो लिखा। अब बच्चा सॉल्व करना स्टार्ट करता है। ये गलती नहीं करनी, ये गलती नहीं करनी आपको, सॉल्व नहीं करना सीधा। आप दिमाग में, आप कहीं पे भी घूमने जा रहे हो, आप कोई भी इवेंट प्लान कर रहे हो, आप पहले प्लानिंग प्लॉटिंग करते हो, आप पहले आइटिनरी बनाते हो, कहीं घूमने जा रहे हो तो बनाते हो कि नहीं, है ना, पूरी प्लानिंग प्लॉटिंग करते हो, पूरा स्पॉन्टेनियस है, उठ के भाई निकले, हाँ भाई चलो भाई जा जा रहा है, हो गया जो जयराम जी की, नहीं ना।
तो आप पहले LAYOUT बनाओगे उस क्वेश्चन का कि उस क्वेश्चन में गिवन क्या है, प्रूफ क्या करना है, मैं कैसे करूंगा प्रूफ। और उसमें ही आपको एक चीज बताऊंगी, हमेशा जब आप LAYOUT बनाओ, आपको नहीं, जहां आप अटको, जहां आप अटको आप पीछे से स्टार्ट करो, पीछे से स्टार्ट करो LAYOUT को। पहली चीज ncert करनी है आपको, दूसरा आपको स्यापा नहीं मुग्धा खसमणु खाने, सेकंड आपको क्वेश्चन रीड करके डायग्राम बनाना है, डायग्राम से गिवन टू प्रूफ लेना है, LAYOUT बनाना है, LAYOUT नहीं मैंने पीछे से स्टार्ट करो। उसके बाद जब आपका आपका अपने आप, आपको पता है क्या है, आपका फिर अपने आप क्वेश्चन निकल जाएगा। अगर आपको नहीं आ रहा, आप फिर से उसको ट्राई करो और करो तीन तीन चार चार बार। आपको कोई क्वेश्चन कोई टफ लगता है ना, उसको चार चार बार करो, ncert को दो दो तीन तीन बार करो। जब आपका ये हो जाए ना प्रैक्टिस, अच्छा ये मैं जो चार चार तीन तीन बार बोल रही हूँ यही प्रैक्टिस है, जितनी प्रैक्टिस हो सकती है। और मैं एक चीज बोलूंगी, करे हुए क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ज्यादा करो, नए क्वेश्चन ज्यादा कम उठाओ। नए क्वेश्चंस इतने कि बस आपका थोड़ा वो कर देगा आगे, आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड करेगा, वो अलग चीज है, बट पहले करे हुए क्वेश्चंस को पक्के करो। सो I hope आपको ये चीज अच्छे से समझ में आई होगी। मैंने सिर्फ ऐसा आपको geometry का वो नहीं बताया है कि बस ऊपर ऊपर से ऐसे करना है कि अब अब मैं आपसे प्रण ये चाहती हूँ, प्रण ये चाहती हूँ कि डर मैंने खत्म कर दिया, मैं जानती हूँ। बस एक तो देखो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, स्ट्रेस नहीं लेना। ज्यादा स्ट्रेस लेते हो तुम लोग, बहुत बहुत ज्यादा स्ट्रेस लेते हो मेरे क्यूटीज और biddus. स्ट्रेस नहीं लेना, ना ही देना है, लिव एंड let live वाली चीज है। दूसरी बात, प्रण ले लो, अब डर खत्म हो गया है ना, अब साथ मिलकर, अब डर खत्म कर दिया ना मैम ने, अब हमारा डर खत्म है, हम साथ मिलकर मैम के साथ अपनी मेहनत करेंगे और सर के साथ मेहनत करेंगे, अपन साथ मिलकर मेहनत करेंगे। तो मेरे प्यारे biddus, I hope आपको लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा। आपको जो भी geometry की मैंने टिप्स दी है, आपको स्टिल कोई डाउट होगा, आप reach out in the comment section. फिर से बोल रही हूँ, फिर से हम प्रण लेंगे कि हमारा डर आज खत्म हो चुका है geometry का, लेकिन हम प्रण ये लेते हैं कि हम साथ मिलकर आज के बाद से मेहनत करेंगे और फोड़ेंगे। Have a nice day, bye bye, चक दे फट्टे, जय हिंद।